तो भाई लोगों, आप में से काफ़ी लोगों की वीडियो में मतलब काफ़ी मेरी वीडियो में कमेंट आए हुए हैं Tata Punch की, कि Tata Punch का जो भाई एसी है वो इतनी ना कूलिंग नहीं कर पाता। ठीक है, अभी मैं आप लोगों को ये चीज़ बता रहा हूँ कि आपको एसी चलाना है तो क्या करना है, किस तरीके से आपकी गाड़ी की कूलिंग बढ़ सकती है। ये ट्राइड एंड टेस्टेड है एटलीस्ट मेरी गाड़ी में तो। बाकी भाई मर्जी आपकी है, जीवन है आपका। देखो भाई, सबसे पहली चीज़, गर्मी अब स्टार्ट हो गई है, ये it's already अप्रैल, अभी होली है कल और परसों इस कम नेक्स्ट वीक से ऑफिशियली अप्रैल आ जाएगा, जो कि गर्मी की स्टार्टिंग पॉइंट हम बोलते हैं। ठीक है, अब गर्मी पेस पकड़ लेगी अप्रैल में और अभी से हल्की हल्की वो लू वाली हवा चलने लग गई है। तो भाई देखो, हमारी गाड़ी जो Tata Punch है ना, और टाटा की ये सारी जितनी भी गाड़ियां हैं, ये सारी मतलब जितनी भी सारी गाड़ियां हैं, ठीक है, उनमें क्या कहते हैं, मेटल बिल्ड ज़्यादा होता है कंपेरेटिवली प्लास्टिक बिल्ड से। ठीक है, बाहर जो सेफ्टी रेटिंग गाड़ी की ज़्यादा हैवी है वो इसलिए कि गाड़ी मेटल बिल्ड है थोड़ी बहुत। मेटल की प्रॉब्लम क्या होती है, मेटल हीट ज़्यादा होता है और एक बार हीट हो गया तो उसमें हीट रिटेन भी रहती है। अब आप उसको गाड़ी को इंटरनली, इसलिए आप देखेंगे नॉर्मली गाड़ी थोड़ी ज़्यादा हीटअप होती है। मेरी Tata Punch के साथ भी यही सीन है। ठीक है, तो भाई सिंपल सा लॉजिक है, सबसे पहले अपनी गाड़ी का शीशा डाउन करो। ठीक है, शीशा डाउन करने के बाद उसको कम से कम अपने जो आपके ब्लोअर्स हैं इनको आपको रखना है फुल पर, यानी कि ये जो अगर आप देखो, मैं अभी एसी बंद करता हूँ तो ये ब्लोअर आपको फुल रखना है। ठीक है, जैसे ही आप ब्लोअर फुल रखोगे आप देखोगे हवा बहुत तेज चलने लग गई है गाड़ी में। थोड़ी देर चारों शीशे नीचे करके एटलीस्ट एटलीस्ट पचास से एक मिनट मान लो तुम, एक मिनट तक ये चलने दो, चाहे अपने स्टॉप वॉच में चलाओ, ठीक है, और एक मिनट नहीं चला सकते, एटलीस्ट थर्टी सेकंड तो चला के रखो। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, ये चलाने के बाद गाड़ी के चारों शीशे ऑन ऊपर कर लेने हैं, हो सके तो ये वाले विंडशेड यूज कर लेना। ठीक है, अब भाई ये जो सनशेड है, क्या कहते हैं, इनका बेनिफिट ये है, मेरे वाले थोड़े लो, लोकल क्वालिटी के हैं, ये तो मैंने डेढ़ सौ के चार लिए थे, बट एक अच्छे वाले आते हैं जो थोड़े मोटे होते हैं साइज में और यहाँ तक पूरे कट आउट देंगे आपको। ठीक है, उसका ये बेनिफिट होता है कि आपकी गाड़ी की जो हीट है ना वो थोड़ी कूलिंग है वो रिटेन करवा लेते हैं। ठीक है, बाहर की हीट को थोड़ा बहुत एब्जॉर्ब करते हैं। ये तो लोकल क्वालिटी वाले हैं तो मैंने जान के लगाए हुए हैं, ये मैंने मीशो से लिए थे। ये करके अपनी गाड़ी का जो एसी है ना उसको फिलहाल कर देना ये फुल। ये जो ब्लू बटन आप देख रहे हो इसको पूरे फुल कर देना। इसके बाद ये जो आप देख रहे हो, ठीक है, इसको भी फिलहाल थोड़ी देर के लिए गाड़ी को इतना तो रख ही देना, जिससे कि गाड़ी मैक्सिमम कूलिंग पर आ जाए। ठीक है, और करना है तो एक बार फुली कर दो अगर पूरी गाड़ी पैक्ड है तो। अगर पूरी गाड़ी पैक्ड नहीं है तो फिर कम से कम दो लोग या तीन लोग बैठे हैं तो इतना तो रखो। उसके बाद आप देखोगे गाड़ी की जो कूलिंग है वो सही हो जाएगी। और एक बार जब गाड़ी कूलिंग पे मेंटेन करने लग जाए तो वापस आपकी जितनी भी नीड हो उस हिसाब से नॉब को रख लें, लेकिन एटलीस्ट ये तो रखें, इस पे नहीं गाड़ी संभाल पाएगी आपकी गर्मियों में, इतना रख के चलना। ठीक है, उसके बाद इसको एटलीस्ट इतना कर देना, बहुत सही कूलिंग मेंटेन हो जाती है। मैं अपनी पंच में जितनी भी, क्योंकि जनरली मैं अपनी गाड़ी में अकेले ट्रैवल करता हूँ तो अकेले के केस में तो भाई ये भी चल जाएगा, एक बार, ठीक है? लेकिन अगर आपकी फैमिली गाड़ी में एटलीस्ट तीन लोग बैठे हैं तो आपको एटलीस्ट एटलीस्ट इतना तो करना पड़ेगा, ठीक है? ताकि जो हवा है ब्लोअर की एटलीस्ट थोड़ी गाड़ी में फैल जाए। तो दिस इज़ द केस जो आप यूज़ कर सकते हैं। और गाड़ी की कूलिंग के बारे में अगर मैं आपको रिव्यू दूँ कि गाड़ी कूलिंग में कैसी तो भाई आप किसी के मुँह से भी सुन लेना, जो भी टाटा की गाड़ियाँ यूज़ करते हैं, टाटा का एसी बहुत पावरफुल होता है और जनरली कूलिंग बहुत जल्दी कर देता है गाड़ी में। यही मेरा एक्सपीरियंस मेरी पंच को लेके भी है। ठीक है, अभी मौसम हल्का है, जैसे मैं देखो अभी गाड़ी को एक पे रख रखा है, मैं बैठा हूँ, वीडियो बना रहा था तो एक में पूरी गाड़ी कूल होगी और प्लस चारों साइड से आप देखो तो विंडशील्ड लगी हुई है, यहाँ भी लगी, यहाँ भी लगी है, मैंने यहाँ भी लगा रखी है। तो ये चीज़ें हैं। और सबसे ख़राब चीज़ क्या है, मेरी गाड़ी ओपन ओपन पार्किंग में खड़ी होती है तो क्या कहते हैं, फिर वैसे भी गाड़ी में हीट रिटेंशन ज़्यादा है। अगर आपकी गाड़ी ऑलरेडी एक ऐसे शेड वाले इलाके में खड़ी होती है या फिर आपकी अपनी पार्किंग में है जो कवर्ड पार्किंग है, तो भाई बेस्ट है, फिर तो गाड़ी ऑटोमेटिकली उतना हीट नहीं होती जितना एक ओपन गाड़ी में होती है। ओवरऑल अगर गाड़ी के सिर्फ एसी का आपको रिव्यू दूँ तो Tata Punch का एसी अच्छा खासा काम करता है। ऐसी कोई दिक्कत नहीं है कि नहीं मेरा एसी काम नहीं कर रहा है या फिर नहीं है, ऐसा कुछ कुछ भी नहीं है bro. AC is working perfectly fine, मेरा तो अच्छा चल रहा है। ज़्यादा दिक्कत है एक बार फिल्टर क्लीन करवा लो। अगर फिल्टर क्लीन होने के बाद भी आपका एसी नहीं आपको लगता है कि काम करे तो भाई उसका एक सॉल्यूशन होता है टाटा वालों के पास, वो यहाँ पे एक थर्मोमीटर डालेंगे, बड़ा लंबा नॉब का होता है वो वो और अपनी आपकी एसी को फुल कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद वो लोग चेक करेंगे कि कितना मिनिमम टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा है एसी में। मेरी मेरी गाड़ी के केस में छः डिग्री या पाँच डिग्री तक पहुँच गया था, तो वो परफेक्टली फाइन है, एसी यूनिट में कोई परेशानी नहीं है, वो आप कंफर्म कर सकते हो कि एसी फिर भी आपको ऐसा लगे तो। ये मैंने आपको कुछ तरीके बताए जो मैं यूज़ करता हूँ और मैंने अपना एसी चेक करवा रखा है टाटा से, सर्विस सेंटर से, तो ये आपके भी काम आ सकता है। थोड़ा प्रैक्टिकल है क्योंकि गर्मी आ रही है तो डेफिनेटली अपना एसी फिल्टर तो साफ करवा लो सर्विस में, और कोशिश रखो कि एक बार एसी टेम्परेचर भी चेक करवा लेना उनसे कि भाई एसी सही काम कर रहा है नहीं कर रहा, ठीक है। थैंक यू वॉचिंग, यही थी वीडियो, पसंद आई हो तो सब्सक्राइब जरूर।